सो हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो Chroma tech यूट्यूब चैनल। और ये है Redmi Note 7 Pro, जिसके अंदर मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ Xiaomi dot EU का लेटेस्ट बीटा अपडेट। और क्या ये अपडेट आपको जो है अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं, और इसका प्रीवियस अपडेट इससे अच्छा था या फिर नहीं, तो वो चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और बैटरी बैकअप वगैरह और कुछ और भी चीज़ें हम यहाँ पे जो है डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखना। और अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करना। सबसे पहले बात करेंगे इसके अबाउट फ़ोन सेक्शन की। और यहाँ पे आप देख सकते हो Miui version आपको मिलता है Miui 12.5 by Xiaomi dot E U 21.2.3 beta, और यही आपको जो है latest update देखने को मिलता है Redmi Note 7 Pro के ऊपर। व्हाट्स न्यू के अंदर चलते हैं तो आपको Redmi Note 7 Pro के अंदर because of Android 10 कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलते। कुछ फिक्सेस देखने को ज़रूर मिलेंगे कंट्रोल सेंटर वगैरह के अंदर, बट वो android 11 डिवाइसेस के अंदर है और कुछ ज़्यादा आपको जो है यहाँ पे चेंजेस नहीं देखने को मिलते। अगर आप कुछ चेंजेस के लिए इस रोम को इंस्टॉल करना चाहते हो तो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी रैम मैनेजमेंट के बारे में आगे और बात करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको एंड्रॉयड 10 मिलता है और लेटेस्ट आपको फरवरी का जो है सिक्योरिटी पैच लेवल मिलता है। Miui version आप चेक कर सकते हो और पर्फ का कर्नल यहाँ पे यूज़ किया गया है। अब चलते हैं बैक और वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन का सेक्शन वगैरह आपको सेम ही देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे सुपर वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अगर करना चाहते हो तो। सो यहाँ पे आपको मिलते हैं, आप देख सकते हो बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड आपको यहाँ पे जो है सैम सुपर वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं। वेदर वगैरह भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। एक न्यू चेंजेस आपको और मिलता है जो कि मैंने के ट्वेंटी प्रो के अंदर भी आपको बताया था। फ़ॉन्ट डिस्प्ले के अंदर आपको मिलता है सिस्टम वाइड वेरिएबल फ़ॉन्ट, तो ये एक ऑप्शन आपको न्यू देखने को मिल जाता है। इसको इनेबल या डिसेबल करने के लिए आपको डिवाइस को रीस्टार्ट करना पड़ सकता है। नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर भी आपको सेम देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आपको कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। यूआई के अंदर आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स यहाँ पे नहीं देखने को मिलने वाले, क्योंकि जो भी चेंजेस है वो एंड्रॉयड 11 अपडेटेड डिवाइसेस के लिए है और कुछ ही टाइम के अंदर यहाँ पे जो है इसका अपडेट आना भी बंद हो जाएगा। सो, अब बात करेंगे यहाँ पे स्टॉक कैमरा की। जो यहाँ पे कैमरा यूज़ किया गया है वो आपको मिलता है Miui 12.5 से अपडेटेड है, बट काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है जब आप इसको ओपन करोगे। फोर के थर्टी एफ पी एस के ऊपर आप वीडियो शूट कर सकते हो। जो आपको शो ग्रिड लाइंस का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ और भी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं कुछ इस टाइप से। सो आप इनका भी बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हो। सेंटर मार्क का ऑप्शन आपको मिल जाता है। सो काफ़ी सारी चीज़ें आप यहाँ पे जो है कस्टमाइज़ कर सकते हो। फोटो के अंदर ए आई और डायनेमिक शॉट्स का भी ऑप्शन है। पोर्ट्रेट मोड वगैरह 48 मेगापिक्सल के आपको सभी चीज़ें यहाँ पे फुली वर्किंग देखने को मिल जाती हैं। अगर आप जी कैम 7.4 यूज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली उसको भी ट्राई कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, मैं आपको दिखा देता हूँ। सो ये है जी कैम फोर ये काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। वीडियोज़ आप यहाँ पे भी फोर के थर्टी एफ पी एस के ऊपर शूट कर सकते हो। उसके बाद मोर के अंदर जाओगे तो स्लो मोशन भी आपका यहाँ पे वर्किंग है। सो डेफिनेटली जी कैम भी आप साथ में यूज़ कर सकते हो। अब बात करेंगे रोम के स्मूथनेस की, तो रोम उतनी स्मूथ आपको नहीं देखने को मिलती। यहाँ पे आपको जो है ऐप जब आप ओपन करोगे तो आपको लैग देखने को मिलेगा और सेम चीज़ जब आप यहाँ पे ऐप को क्लोज करोगे तो ये चीज़ आई थिंक जो है Miui 12.5 के अंदर कभी भी फिक्स नहीं होने वाली Redmi Note 7 Pro के लिए। मैं इसका प्रीवियस अपडेट भी यूज़ कर रहा था बट मुझे सेम लैग्स यहाँ पे देखने को मिले थे। आप app opening and closing speed देख सकते हो, काफ़ी आपको जो है स्लो देखने को मिलते हैं एनिमेशंस, बट यहाँ पे लैग भी साथ में आपको देखने को मिलता है। सो यही चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी आपको जो है डिले मिलता है ऐप ओपन या क्लोज करते टाइम। और आप रैम मैनेजमेंट यहाँ पे देख सकते हो 871 एम बी का। सो रैम मैनेजमेंट भी काफ़ी ज़्यादा पुअर आपको देखने को मिलता है। सो लैग के साथ आपको रैम मैनेजमेंट भी यहाँ पे जो है अच्छा खासा नहीं देखने को मिलेगा। डेफिनेटली यार प्रीवियस अपडेट के अंदर भी सेम इशू मैंने फेस किया था, इस अपडेट के अंदर भी सेम ही आपको जो है ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलती है। सो कोई ऑप्टिमाइज्ड आपको रोम ये नहीं देखने को मिलती। तो अगर आप यहाँ पे जो है बैंकिंग ऐप्स यूज़ करना चाहते हो तो वो भी आपको मैं कंडीशंस चेक करवा देता हूँ। सो आपका डिवाइस यहाँ पे सब फर्स्ट ऑफ ऑल सर्टिफाइड है, ये काफ़ी अच्छी बात है। सो अगर आप रूट करना चाहते हो तो कर सकते हो, अगर आप नहीं करना चाहते तो भी आपके बैंकिंग ऐप्स यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। और अगर बात करें सेफ्टी नेट की तो आई थिंक जो सेफ्टी नेट है वो भी आपका यहाँ पे पास है। तो लेटेस्ट मैजिस्क का आप यूज़ कर सकते हो, दोनों ही कंडीशन के अंदर आपके यहाँ पे बैंकिंग ऐप्स यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से आपके यहाँ पे वर्क करेंगे। डीआरएम इन्फो की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट, तो डेफिनेटली यहाँ पे भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये तीनों ही फीचर्स आपके काफ़ी अच्छे से इस रोम के ऊपर वर्किंग है। और कुछ चीज़ों को आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर भी आपको काफ़ी अच्छे से स्मूथली वर्किंग मिल जाता है, बट जो है आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलते। जो स्वाइप वाला है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड 11 डिवाइसेस के लिए ही आपको देखने को मिलता है। बट मुझे यहाँ पे लैग ही देखने को मिलता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। ये चीज़ मैं आपको बार बार दिखा रहा हूँ। सो लैग आपको जो है डेफिनेटली इस रोम के अंदर देखने को मिलेगा। सो, जो सबसे बढ़िया बात है इस रोम की या फिर इस अपडेट की वो है इसका बैटरी बैकअप। तो फास्ट चार्जिंग काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, 18 वॉट फास्ट चार्ज आप काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हो। और जो आपका स्क्रीन ऑन टाइम है वो डेफिनेटली आपको 8 आवर प्लस ही देखने को मिलेगा। बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है और वहाँ भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बैटरी बैकअप के अंदर मैंने जो है कोई भी हाई ड्रेन इशू नहीं फेस किया। कोई आपको यहाँ पे बैटरी हेल्थ को जो है चेक करने के लिए जो ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। सो मे भी आने वाले अपडेट्स के अंदर आपको ये चीज़ मिल जाए, बट बैटरी बैकअप काफ़ी एक्सीलेंट आपको इस रोम के ऊपर मिलेगा। बैटरी बैकअप के अंदर मुझे इशू नहीं आया, ये सेकंड या फिर आई थिंक थर्ड साइकिल है मेरा, और मुझे बैटरी के अंदर जो है कोई भी इशू नहीं आया। सो डेफिनेटली अगर आप एक बैटरी वाली रोम चाहते हो तो इस रोम को ट्राई कर सकते हो। अब बात करेंगे इसके परफॉर्मेंस की। सो परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी खासी मिल जाती है, परफॉर्मेंस के अंदर ज़्यादा इशू नहीं आने वाला। अगर आप एक हार्डकोर गेमर हो तो मैं ये जो रोम है आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, बट अगर आप नॉर्मल ही इसको यूज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली इस रोम को आप ट्राई कर सकते हो। जो स्कोर आपको मिलता है वो है वन लाख नाइन्टी थाउजेंड के ऊपर, बट ये जो स्कोर है वो टू लाख के आसपास होगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ये एन टू टू बेंचमार्क यहाँ पे स्टक हो गया था और मुझे इसको फिर से रीस्टार्ट करना पड़ा। तो ये कुछ आपको डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। स्कोर अच्छा है, टू लाख के आसपास ही देखने को मिलता है। सो ऑलमोस्ट सेम ही परफॉर्मेंस आपको जो है इसके लास्ट अपडेट से ही देखने को मिल जाती है। सो परफॉर्मेंस अच्छी खासी आपको तो नहीं देखने को मिलेगी, बट अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो, सोशल मीडिया ऐप्स वगैरह यूज़ करते हो या फिर हैवी टास्क नहीं करते तो वहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आएगी। आप इस रोम को विदाउट एनी इश्यूज ट्राई कर सकते हो और बैटरी बैकअप भी आपको काफ़ी अमेजिंग इस रोम के ऊपर मिल जाता है। तो गाइस अब बात करेंगे इसके गेमिंग परफॉर्मेंस की। सो गेमिंग यार आपको मॉडरेट ही देखने को मिलेगी। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो और उतनी एक्सीलेंट गेमिंग आपको नहीं मिलेगी जितनी आपको ए एस पी रोम्स के ऊपर मिलती है। डेफिनेटली यार Miui 12.5 अभी जो है ऑप्टिमाइज नहीं है, ये एंड्रॉयड टेन बेस्ड है, मुझे नहीं पता क्यों, बट यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन की अभी बहुत ज़्यादा कमी है और लैग्स वगैरह तो आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि जो है मैं यहाँ पे एक्सट्रीम के ऊपर खेल रहा हूँ और अल्ट्रा तक आपको जो है इसका मैक्सिमम फ्रेम रेट देखने को मिलता है। सो यार आपको ज़्यादा इशू तो नहीं आएगा। सो आप यहाँ पे गेम प्ले भी देख सकते हो, कोई ज़्यादा लैग आपको नहीं आएगा, बट थोड़े लैग्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं। सो गेमिंग मॉडरेट आपको देखने को मिलती है ऑन एक्सट्रीम ग्राफिक्स। तो मैं सबसे पहले आपको यहाँ पे ग्राफिक्स भी चेक करवा देता हूँ, क्या ग्राफिक्स के ऊपर मैं खेल रहा हूँ। सो वो चीज़ आपको मैं एक बार से चेक करवा देता हूँ। सो आप देख सकते हो स्मूथ प्लस आपको जो है एक्सट्रीम बैलेंस के साथ जो है एक्सट्रीम और एच डी के साथ भी आपको जो है एक्सट्रीम मैंने अनलॉक कर रखा है। H D R plus extreme भी मैंने अनलॉक किया है। स्मूथ के साथ आपको अल्ट्रा, बैलेंस के साथ अल्ट्रा, एच डी के साथ हाई, ये मैक्सिमम फ्रेम रेट आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट मिलेगा। ये आपको जो है अनलॉक करना पड़ेगा। सो आप अनलॉक कर सकते हो, 90 एफ पी एस वगैरह के ऊपर अनलॉक करके भी यहाँ पे खेल सकते हो। सो गेमिंग अच्छी खासी आपको देखने को मिल जाती है, वहाँ पे ज़्यादा इशू आपको नहीं आएगा, बट समटाइम्स आपको जो है फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिल सकते हैं। तो इस रोम को मैं फ्लैश करूंगा स्काई हॉक रिकवरी प्रोजेक्ट के साथ। सबसे पहले आपको आना है वाइप के ऊपर, उसके बाद advance wipe, Dalvik cache, system vendor data, इन सबको आपको स्वाइप टू वाइप करना है यहाँ से आके। उसके बाद आपको लेटेस्ट वाली रोम जो है डाउनलोड करके इसको फ्लैश कर देना है। फ्लैश करने के बाद आप अपना डिवाइस रीस्टार्ट कर सकते हो और एफक्रिप्ट डिसेबलर आप फ्लैश कर सकते हो अगर आपका डिवाइस यहाँ पे रीबूट करता है रिकवरी के ऊपर, सो वहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आप इनक्रिप्टेड हो तो उसका मेथड जो है डिफरेंट है, उसके लिए मैं आपको रिकमेंडेड जो है मेथड आपको जो है इस यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर जो है शेयर कर दूंगा, तो आप telegram Group ज़रूर से ज्वाइन कर लेना।
वहाँ पे आपको रिकमेंडेड मेथड मैं बता दूंगा। मैं तो डिक्रिप्टेड हूँ तो यहाँ पे यही मेथड आपको फॉलो करना है अगर आप डिक्रिप्टेड हो तो। इस वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।